आज मैं बनाने जा रही चना दाल का तड़का। तो ये तड़का बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी स्वादिष्ट है। तो बहुत ही कम समय में आप झटपट घर पर इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
तड़का बनाने के लिए मैंने चना दाल को पहले से भिगो कर रखा है और इसका जो पानी था मैंने निकाल लिया है। तो मैंने रात को ही फूलने के लिए रख दिया था और ये अच्छे से फूल गया है। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज को लंबे टुकड़ों में काटा है और एक टमाटर को मैंने बारीक टुकड़ों में काटा है। तो यहाँ पर मैंने कुकर को रखा है और इसमें मैंने दो चम्मच सरसों का तेल डाला है और ये मैंने डाला है एक लाल मिर्च को दो टुकड़ों में करके। थोड़ा सा मैंने यहाँ सरसों का दाना और थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है और ये मैंने अदरक और हरा मिर्च का पेस्ट डाला है और इसे मैं मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज को। इसे भी दो से दो मिनट के लिए मीडियम गैस पर मिलाकर भून लेती हूँ। हल्का सा प्याज का कलर चेंज हो जाए तो मैं इसमें टमाटर को डाल दूँगी। तो यहाँ पर हल्का सा प्याज का कलर चेंज हो गया था तो मैंने टमाटर को डाल दिया है और इसे भी मिलाते हुए मैं दो मिनट के लिए भून लेती हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी सूखा मसाला। तो इसमें मैंने डाला है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, ये देखिए। और ये मैंने जीरा पाउडर डाला है आधा चम्मच और ये मैंने डाला है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो ये तीखी वाली नहीं होती है, सिर्फ मैंने कलर के लिए डाला है। और एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। मसालों को मैंने अच्छे से मिला लिया है और ये देखिए मसाला भी अच्छे से भुंजा गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी चना दाल को। तो यहाँ पर मैंने चना दाल को डाल दिया और इसमें मैंने डाला स्वाद अनुसार नमक। तो इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी डाला है और अच्छे से इसे मैं मिला लेती हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच गरम मसाला। तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया। अब ढक्कन को मैं लगा लेती हूँ और चार सीटी आने के बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी। यहाँ पर गैस को मैंने मीडियम ही रखा है क्योंकि चना दाल जो है मैंने उबाला नहीं था। तो इसे कम गैस पर ही पका लूँगी। तो ये देखिए चार सीटी आ गया था तो मैं गैस को बंद कर दिया था और यहाँ सीटी ठंडा हो गया है। चना दाल का जो तड़का है रेडी हो गया है। ये देखिए।
तो फ्रेंड तो ऊपर से मैंने धनिया पत्ता डाला है। तो इसे रोटी, पराठा किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। तो अगर आपने मेरे तरीके से नहीं बनाया है तो प्लीज़ एक बार मेरे तरीके से ट्राई करके देखिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।